प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सभी को जय मसीह की। तो मेरे प्रियो, एक चर्च में आतंकवादियों ने बम विस्फोट किया जिसमें चार लोगों की मौत हो गई और 50 से अधिक लोग घायल हो गए, जिनमें काफी लोगों की जो हालत है वो गंभीर बताई जा रही है। मेरे प्रियो, आज हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से मसीही लोगों के ऊपर आ, जो आतंकवादी है, जो विरोधी लोग हैं, वो अटैक कर रहे हैं। अलग-अलग देशों में, अलग-अलग राज्यों में हम देख सकते हैं कि किस प्रकार से मसीही लोगों को सताने का काम कर रहे हैं। तो ये जो घटना है, जो आतंकवादियों ने आईएस ये घटना का अंजाम दिया है और उसने खुद इसकी जिम्मेदारी ली है कि चर्च में जो बम विस्फोट किया था वो आईएस आतंकवादी संगठन है उसने किया था और उसकी जिम्मेदारी खुद संगठन ने ली है। तो ये जो घटना घटी है वो की है, जहां पर एक प्रार्थना सभा के दौरान बम विस्फोट किया गया। उनका टारगेट मसीही लोग था, Christian लोग। उसके अनुसार बताया गया है कि चर्च में प्रार्थना सभा के दौरान धमाका, चार लोगों की मौत हो गई है, पचास से अधिक लोग घायल हो गए हैं। आईएस ने ली हमले की जिम्मेदारी। गवाह ने कहा कि उसने एक जोरदार विस्फोट को सुना। बाद में पुलिस और एम्बुलेंस इकट्ठा हो गई। दक्षिणी फिलीपींस के मुस्लिम बहुल शहर मरावी में एक प्रार्थना सभा के दौरान गिरजा चर्च के बाहर हुए बम हमले में चार लोगों की मौत हो गई है और वहीं पचास से अधिक लोग घायल हो गए, जिनमें से कई लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। सरकारी परिसर सुरक्षा अधिकारी ने बताया कि मिंडानाओ स्टेट में सुबह के समय प्रार्थना सभा चल रही थी, उसी समय विस्फोट हुआ और अधिकारियों ने हमले को इस्लामिक आतंकवादियों आतंकवाद बताया है। फिलीपींस के राष्ट्रपति ने कहा है कि विदेशी आतंकवादियों ने संवेदनशील और सबसे घृण्य अपराध किया है। इसके कड़े शब्दों में राष्ट्रपति ने उसकी निंदा की है। उन्होंने कहा है कि निर्दोष के खिलाफ हिंसा करने वाले चरमपंथियों को हमेशा हमारे समाज के लिए दुश्मन माना जाएगा। धमाके के बाद फिलीपींस में जो सेना है वो अलर्ट हो गई है। अधिकारियों ने बताया कि मृतकों में से पहचान करना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि जोरदार धमाका हुआ था, विस्फोट हुआ था। सेना के जवान और पुलिस ने तुरंत इलाके की घेराबंदी कर ली है और सीसीटीवी फुटेज वीडियोस के जरिए आतंकवादियों की पहचान की जा रही है। आईएस समूह ने ली बम विस्फोट की जिम्मेदारी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामिक स्टेट आईएस समूह ने दक्षिणी फिलीपींस में हुए हमले की जिम्मेदारी ली।
IS ने अपने टेलीग्राम चैनलों पर एक बयान में कहा है कि उसकी, उसके आतंकवादियों ने मरावी शहर में ईसाइयों की एक बड़ी सभा में बम विस्फोट किया है। इस प्रकार से IS जो आतंकवादी संगठन है उसने ये जिम्मेदारी ली है। तो कृपया करके प्रार्थना करें जो लोग घायल हैं प्रभु उनको चंगाई दे। आप सभी को जय मसीह की। Praise the Lord.